दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हाइप CLASSES में। मैं हूं शिवाजी। दोस्तों आज हम itihas के एक महत्वपूर्ण चैप्टर पर बात करेंगे आपसे, और वो महत्वपूर्ण अध्याय है आधुनिक भारत में ब्रिटिश भारत में सामाजिक-धार्मिक सुधार आंदोलन, यानी कि 19वीं सदी में जो भारत में सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन हुए हैं वो बेहद महत्वपूर्ण है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से, और ऐसे भी जानकारी के लिए भी ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको ये जानना चाहिए कि 19वीं सदी में किस पृष्ठभूमि में, किस हालात में एक सामाजिक-धार्मिक आंदोलन हुआ और उसके क्या प्रभाव भारतीय समाज पर पड़े। तो देखिए, सबसे पहले तो इस विषय पर बात करने के लिए हमारे पास जो पहले की घटनाएं घटित हुई है वह होनी चाहिए। तो इसलिए सबसे पहले मैंने लिखा है पृष्ठभूमि, यानी कि यह जो सामाजिक-धार्मिक सुधार आंदोलन 19वीं सदी यानी कि ब्रिटिश काल में हुआ, क्या यह पहली बार होने वाली घटना थी भारत में? बिल्कुल नहीं। भारत में धार्मिक सामाजिक जो आंदोलन है वो पहले भी हुए हैं, और आप यूं कह सकते हैं कि itihas को जब हम भारत के, भारत के itihas को जब हम तीन खंडों में बांटते हैं, प्राचीन भारत का itihas, मध्यकालीन भारत का itihas और आधुनिक भारत का itihas, तो तीनों ही खंड में एक धार्मिक आंदोलन हमारे सामने आता है। सबसे पहले प्राचीन भारत में हमने देखा है कि जो छठी शताब्दी बीसी का समय है, छठी शताब्दी बीसी का जो समय है वह भारत में एक धार्मिक आंदोलन का समय है, और वह समय है जब वैदिक प्रथा, जो वैदिक परंपरा थी धर्म की, और जो ब्राह्मणवादी धार्मिक व्यवस्था थी, उसके खिलाफ एक सामाजिक आंदोलन होता है, एक धार्मिक आंदोलन होता है, और बौद्ध धर्म, जैन धर्म सरीखे कई 500 से अधिक धर्म जो है भारत में उभर कर आते हैं और एक धार्मिक आंदोलन का रूप लेता है। और जो लोग, जो लोग वैदिक धर्म को, वैदिक व्यवस्था को मानने को तैयार नहीं थे या उसमें वो असहज महसूस करते थे, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कठोरता था, बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी, कर्मकांड थी जो सामान्य लोगों के बस की बात नहीं थी, तो ऐसे में लोगों का विरोध जायज़ था। लोगों के अंदर यह पीड़ा थी कि वह धर्म का ठीक-ठीक पालन नहीं कर पा रहे हैं। तो वैसी स्थिति में उस कठोरता को कम करते हुए उस व्यवस्था के खिलाफ एक समानांतर व्यवस्था शुरू की गई थी प्राचीन काल में, जिसमें महत्वपूर्ण अगर आप धर्म की बात करेंगे तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म था। यह तो हुई प्राचीन काल की बात। आप मध्यकाल में आइए, जो प्रारंभिक मध्यकाल का समय है, जो 10वीं शताब्दी से लेकर के आप 14वीं शताब्दी तक चले जाइए, ये जो कालखंड है जिसमें, जिसको आरंभिक मध्यकाल कहते हैं, या यूं कहिए तुर्कों के आक्रमण का जो समय था, प्रारंभिक समय, जिस समय भारत में मुस्लिमों का प्रवेश हो रहा था, वह जो दौर था, वह जो कालखंड था, वहां भी एक भक्ति आंदोलन हम लोग देखते हैं जो दक्षिण से शुरू होता है रामानुज के नेतृत्व में और फिर उत्तर भारत में उसका प्रवेश होता है। अलवार, नयनार जो जिक्र हम लोग करते हैं मध्यकाल में पढ़ेंगे उसको तो और विस्तार से पढ़ेंगे। तो एक धार्मिक आंदोलन वहां भी था और धार्मिक आंदोलन का मतलब क्या है? धार्मिक आंदोलन का मतलब है कि धर्म में सुधार, जो प्राचीन व्यवस्था चली आ रही है उसमें सुधार, उसमें बदलाव किया का एक प्रयास किया जाता है। धर्म और समाज, धर्म समाज का स्वरूप है। आप ऐसे समझ सकते हैं कि समाज का जो निर्माण होता है उसमें एक महत्वपूर्ण जो भूमिका है वह धर्म का होता है। व्यक्ति के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका एक धर्म का होता है। तो ये एक सामाजिक आंदोलन था, एक धार्मिक आंदोलन था। कहीं ना कहीं सामाजिक कुरीतियां जो धर्म के कारण प्रवेश कर रही थी उसके खिलाफ आंदोलन था। तो मध्यकाल में भी हम देखते हैं भक्ति आंदोलन को, और फिर उसी क्रम को हम आके आधुनिक काल में जब देखते हैं कि 19वीं शताब्दी में फिर से एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन हो जाता है, तो हमारे लिए कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी, हमारे लिए कोई नई बात नहीं होगी, क्योंकि भारतीय इतिहास ने पहले भी दो इस तरह के आंदोलन देखे हैं। लेकिन जब 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश शासन था, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य स्थापित हो चुका था और भारत उपनिवेश बन चुका था, वैसे समय में जिस समय अंग्रेजों से टकराने की जरूरत थी, अंग्रेजों से टकरार की का समय था, वैसे समय में एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन हो जाता है, एक सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन हो जाता है। तो आखिर क्या कारण था, किस पृष्ठभूमि में इसका जो कारण है वह तैयार होता है, तो इसको भी आप समझिए। जब 19वीं शताब्दी कहते हैं तो आपको 1813 ईस्वी का वर्ष हमेशा याद रखना होगा, क्योंकि 1813 ईस्वी का वो चार्टर एक्ट आपको याद रखना होगा जिसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भारत में ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के लिए मिशनरीज को अलाउ कर दिया था। यानी कि 1813 ईस्वी में एक बड़ी घटना हुई धार्मिक मामले में कि जो ईसाई मिशनरीज थे वह ब्रिटिश एरिया से, ब्रिटिश ब्रिटेन से आकर भारत में अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते थे। और धर्म के प्रचार प्रसार का मूल कारण क्या था कि एक तो धर्म का विस्तार होगा भारत में, दूसरा कि ईसाई धर्म का पालन करने वाले जो लोग होंगे वो कहीं ना कहीं कौन होंगे, तो वो जो है ब्रिटिश के सपोर्टर हो जाएंगे। तो समाज में एक ऐसा वर्ग तैयार करना इसका उद्देश्य था ताकि वह वर्ग जो है वह सरकार का सहयोग करे और जो व्यापारिक व्यवस्था जो निर्यात ब्रिटेन से वस्तुएं की जाती थी उसका एक बड़ा बाजार भी तैयार हो, एक खरीदार तैयार हो जाए। तो कहीं ना कहीं व्यापारिक दृष्टिकोण भी था ब्रिटिशर्स का कि भारत में एक हम ऐसा समूह तैयार करें जो मेरे लिए हो। तो 1813 ईस्वी जो है एक टर्निंग पॉइंट आप समझिए भारतीय समाज के लिए था, क्योंकि पहले से ही भारतीय समाज में कई कुरीतियां व्याप्त थी, कई रूढ़िवादी व्यवस्थाएं व्याप्त थी। और जब ईसाइयों का प्रवेश होता है तो इस बात को लेकर वह सामने आते हैं कि हमारा जो धर्म है वह रूढ़िवादिता से मुक्त है, हमारे धर्म में कठोरता नहीं है और आपके समाज में जो भेदभाव है, जातिगत भेदभाव है, वह भी हमारे धर्म में नहीं है। तो कुछ ऐसी चीजें हैं इस ईसाई धर्म में या फिर आप जो इस्लामिक धर्म है उसको भी आप देखिएगा तो आपको वहाँ बहुत सारी ऐसी चीज़ें नजर आएंगी, जैसे कि एकेश्वरवाद। एकेश्वरवाद आप ईसाई धर्म में भी देखते हैं, आप इस्लाम में भी देखते हैं, लेकिन जब आप हिंदू धर्म में आते हैं, जब हम भारत के धर्म, हिंदू के, हिंदुओं के धर्म के बारे में बात करते हैं तो वहाँ एक मत पर आना बहुत मुश्किल हो जाता है। आप दो आदमी, आप पांच आदमी से बात कीजिए अलग अलग धर्म पे, पांचों का विचार अलग अलग होगा। कोई कोई व्यक्ति ऐसा है जो मूर्ति पूजा करता है, कोई व्यक्ति ऐसा है जो किसी मूर्ति को नहीं मानता है, वो एकेश्वरवाद में विश्वास करता है। तो अलग अलग लोग हैं, कोई है जो सिर्फ भक्ति में विश्वास करता है, कोई सगुण भक्ति में विश्वास करता है, कोई निर्गुण भक्ति में विश्वास करता है। तो अगर आप समाज के पांच लोगों से मिलेंगे तो आपको पांच मत सामने आएगा। तो हिंदू धर्म में एक ये, इसको आप कमजोरी कह सकते हैं, और यही कारण था कि समाज जो है धर्म के नाम पर भी बिखरा हुआ था। धर्म में जो बुराइयां थी, धर्म में तो बुराई नहीं होती है, लोगों के पालन करने का जो तरीका होता है वहां बुराई होती है और उसके आधार पर समाज बढ़ जाता है। दूसरी बुराई जो प्राचीन काल से हमारे समाज में चली आ रही थी, जातिगत भेदभाव, और जाति के आधार पर भी धर्म का भेदभाव हो गया था। धार्मिक आधार पर, जाति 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 के आधार पर समाज जो बटा हुआ था हिंदू समाज, उसमें कहीं ना कहीं एक स्थान था, एक रिक्त स्थान था, जिसको पूरा करने के लिए इस्लाम भी भारत में आता आते हैं और फिर ईसाइयों का भी आगमन होता है। और यही कारण है कि इन सब के खिलाफ एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन की आवश्यकता यहाँ भी होती है कि जो रूढ़िवादी व्यवस्था है, जहाँ कठोरता है और जहाँ एकता की कमी है हिंदू धर्म में, उसको ठीक किया जाए ताकि हम ईसाई धर्म को काउंटर कर सके और ईसाइयों का जो प्रवेश भारतीय समाज में होने होने वाला है और हो रहा है उसको रोका जा सके। तो कहीं ना कहीं इसमें एक सामंजस्य बनाने की भी, सामंजस्य बनाने का भी एक प्रयास था। तो आइए समझते हैं, ये तो पृष्ठभूमि की बात हुई। अब है हिंदू धर्म में सुधार क्यों क्यों आवश्यक था? तो मैंने आपको कह ही दिया, समझा ही दिया कि हिंदू धर्म में जो जो बुराइयां हैं उस बुराई के बारे में हमने आपसे जिक्र किया कि किस तरह से समाज जो है धर्म के नाम पर बटा हुआ है, देवी देवता के नाम पर बटा हुआ है, पूजा के तरीके पे बटा हुआ है। आप वेद को उठा लीजिए, वेद में किसी भी एक आकार वाले देवता का जिक्र नहीं है। बाद में पुराण में देखिए तो आकार वाले देवता का जिक्र है। महाकाव्य में देखिए तो व्यक्ति का, व्यक्ति से, व्यक्ति को भगवान का स्वरूप दिया गया है। आप रामायण में देखिए, महाभारत में देखिए, तो अलग अलग ग्रंथों में अलग अलग रूप से, अलग अलग तरीके से ईश्वर की जो है एक एक संकल्पना दिखाई गई है, एक कल्पना की गई है। तो कहीं ना कहीं धर्म में जो है ऐसी कमियां हैं, रही हैं, जिसके वजह से लोग जो है अलग अलग दिशा में चले गए और जो एकता होनी चाहिए हिंदू धर्म में वह नहीं आ पाई। और एकता तो नहीं ही आ पाई, बाहरी जो धर्म है उसका प्रवेश भी आसान हुआ। और यह जो विभाजन है, सामाजिक विभाजन आज भी जारी है। आज भी आप देखेंगे तो प्रत्येक व्यक्ति का जो मत है धर्म के प्रति वो अलग अलग होता है। लेकिन आप ईसाई में देखिए, आप इस्लाम में देखिए, वहां पर मतैक्य है, वहां पर एक मत है, वहां पर लोग सहमत हैं एक ही बात पर, एक ईश्वर है। तो कहीं ना कहीं जब धर्म के नाम पर लोग जुड़ते हैं तो वहां एकता आती है।
तो हिंदू धर्म में सुधार की आवश्यकता थी, इसमें कोई शक नहीं है। और यही वजह था कि अठारह उन्नीसवीं शताब्दी में जो है एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन का आगाज होता है। और इस आगाज का नेतृत्व जो है, अगर आप हिंदू धर्म में सुधार की बात करेंगे, सबसे पहले हम हिंदू धर्म में सुधार की बात करेंगे तो ब्रह्म समाज से होता है। ब्रह्म समाज का जो प्रयास था हिंदू धर्म में सुधार का, वो बहुत महत्वपूर्ण था। और ब्रह्म समाज का जब हम बात करेंगे, ब्रह्म समाज की जब हम बात करेंगे और धर्म में सुधार की, सामाजिक सुधार की बात करेंगे, तो सबसे पहले आपको बात करना होगा राजा राम मोहन राय के बारे में, क्योंकि ब्रह्म समाज का जो नेतृत्व था वो राजा राम मोहन राय ने किया था। और आप यूँ कह सकते, देखिए मैंने ब्रैकेट में लिखा है राजा राम मोहन राय के बारे में, नवजागरण का, का अग्रदूत थे, सुधार आंदोलन का प्रवर्तक कहा गया है, आधुनिक भारत का पिता कहा गया है, नव प्रभात का तारा कहा गया है, भारतीय पत्रकारिता का जनक कहा गया है। जैसे ही आप शब्द प्रयोग करते हैं आधुनिक, तो आधुनिक यानी कि मॉडर्न, मॉडर्न का मतलब क्या है, आधुनिक का मतलब क्या है? दो ऐसे शब्द हैं जिससे आधुनिक शब्द का परिभाषा निकलेगा। वो दो शब्द क्या है? एक शब्द तो है तर्कवाद और दूसरा है मानवतावाद। तर्कवाद का मतलब क्या है? जब आप धर्म को या सभी चीजों को तर्क की कसौटी पर कसेंगे कि ऐसा क्यों, जब आप तर्क ढूंढेंगे तब तब आप जो है आधुनिकता को परिभाषित करेंगे। और मानवतावाद, जो मैंने दूसरा शब्द टर्म कहा, मानवतावाद से आधुनिकवाद क्यों है? क्योंकि आप प्राचीन काल की व्यवस्था में देखिए, व्यक्ति गौण है, ईश्वर प्रमुख है, हर चीज ईश्वर के नाम से, हर चीज ईश्वर के नाम से। व्यक्ति क्या है, ये धरती लोग क्या है, तो जो पाप करते हैं वो धरती पर आते हैं, इस तरह की एक परिकल्पना की गई थी। और यहाँ पर कष्ट काटते हैं और फिर जो है वो स्वर्ग को जाते हैं। व्यक्ति गौण है यहाँ पर प्राचीन काल में और ईश्वर प्रमुख है। लेकिन आधुनिक काल का जो व्यवस्था है, जिसमें मैंने मानवता शब्द की बात की, मानवतावाद का, का जिक्र किया, तो मानवतावाद का मतलब है व्यक्ति महत्वपूर्ण है। व्यक्ति के पास यह शक्ति है कि वह मोक्ष प्राप्त कर सकता है। व्यक्ति के पास इतनी शक्ति है कि वो अपने कर्म के फल से जो है ईश्वर का वो स्थान ले सकता है, ईश्वर वाला स्वरूप ले सकता है। जैसे कि आप देखिए महाकाव्य में भी है, व्यक्ति ईश्वर है, भगवान राम क्या है, एक मानव रूप में है। तो खैर वो वहाँ की बात है। लेकिन आधुनिक शब्द का जब हम को जब हम परिभाषा कर, परिभाषित करेंगे तो दो चीज याद रखेंगे, एक तर्कवाद, हर चीज में तर्क, तर्क ढूंढना, और दूसरा मानवता यानी व्यक्ति को महत्व देना। तो ये दो चीज जब आए, सामने आता है तो हम कहते हैं कि अब आधुनिकता की ओर हम हैं। और राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले राजा राम मोहन राय ने ही हर चीज को तर्क की कसौटी पर लाया और व्यक्ति के महत्व को समझाया। इनके लिए इन सारे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। भारतीय पत्रकारिता का जनक कहा जाता है इनको। अब आइए देखिए, राजा राम मोहन राय के जीवन के बारे में अगर आप समझेंगे तो इनका जन्म एक कट्टरवादी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। एक कट्टर ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था बंगाल में।
इनकी जो पढ़ाई लिखाई है वो पटना में हुआ था और पटना में जो है इन्होंने पारसी की पढ़ाई, पारसी और अरबी भाषा में इन्होंने पढ़ाई किया था और बहुत अच्छी शिक्षा इस, इसी भाषा में इन्होंने ली थी। बाद में इन्होंने बनारस में संस्कृत भाषा की भी शिक्षा ली और संस्कृत भाषा की शिक्षा लेने के बाद इन्होंने जिस तरह से फारसी और अरबी पढ़ के कुरान को पढ़ा था, इस्लामिक जो ग्रंथ है उसका अध्ययन किया था, फिर वैसे ही संस्कृत का अध्ययन करके इन्होंने क्या किया, वेद और उपनिषद का अध्ययन किया। और इन सभी अध्ययन के बाद, सभी ग्रंथों के अध्ययन के बाद जो उन्होंने विचार लाया, उस विचार को शामिल करते हुए ब्रह्म समाज की स्थापना की थी इन्होंने। प्राच्य और पाश्चात्य चिंतन के सम्मिलित रूप को ये मानते थे। प्राच्य और पाश्चात्य चिंतक, चिंतन की बात हम करें तो प्राच्य और पाश्चात्य का मतलब क्या है? प्राच्य का मतलब जो आपका, हमारा जो प्राचीन व्यवस्था है उसको सामने लाया, और जो पाश्चात्य, जो ब्रिटिशर्स या, या कि पश्चिमी देशों की जो सोच थी, जो संकल्पना थी, जो आधुनिकता थी, उन दोनों चीज़ों को इसने मिला दिया। उन दोनों विचारधाराओं को मिलाकर कहा कि इन दोनों का मिश्रण से ही एक नए समाज का निर्माण होगा और एक व्यापक सुधारात्मक समाज का निर्माण होगा। तो एक सम्मिलित रूप था जिसको ये मानते थे। 1815 ईस्वी में इसी दृष्टिकोण के साथ इन्होंने आत्मीय सभा का गठन किया था। आत्मीय सभा जो है ये पूर्ववर्ती संस्था थी ब्रह्म समाज की। 1828 ईस्वी में कलकत्ता में ब्रह्म सभा की स्थापना होती है, जो बाद में ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता है। तो आप ये कुछ जो तथ्य हैं इसको ध्यान रखेंगे। इसका उद्देश्य क्या था? ब्रह्म समाज की स्थापना जब उन्होंने किया राजा राम मोहन राय ने, तो क्या उद्देश्य था इसका? देखिए, उद्देश्य यह था कि हिंदू धर्म में सुधार लाया जाए। हिंदू धर्म में सुधार लाया, धर्म में सुधार का मतलब आप समझ रहे हैं, जहां जहां कट्टर, कट्टरता है या रूढ़िवादिता है, या जहां जहां जिस जिस स्टेज पे गड़बड़ी उनको नजर आया अध्ययन के बाद, तो वहां पर सुधार लाना चाहते थे। मूर्ति पूजा का विरोध करते थे वो, मूर्ति पूजा का विरोध हुआ करते थे और एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे राजा राम मोहन राय। मूर्तिवाद का, मूर्ति पूजा का विरोध की जब बात आप करेंगे तो भक्ति आंदोलन में भी आपको दिखेगा। यह कोई नई बात नहीं है जो इन्होंने कहा है। आप, आप ये छठी शताब्दी बीसी में जब बात करेंगे वहाँ भी कहीं ना कहीं विरोध है। उसके बाद भक्ति आंदोलन तो पूर्ण रूप से मूर्ति पूजा का विरोध करता है, भक्ति पर बल देता है वो। तो इस तरह का आप पहले भी संकल्पना देख चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और अगर आप वेद का अध्ययन करेंगे तो वेद में भी कहीं मूर्ति पूजा का उल्लेख नहीं किया है, कर्मकांड का उल्लेख है लेकिन मूर्ति पूजा का उल्लेख नहीं है। तो हिंदू धर्म मिश्रित है, इस तरह से आगे बढ़ेंगे तो अलग अलग ग्रंथों में अलग अलग विचारधाराएं हैं मूर्ति पूजा को लेकर। तो कुल मिलाकर अगर राजा राम मोहन राय की आप बात करते हैं तो मूर्ति पूजा के वो विरोधी थे, एकेश्वरवाद को मानते थे, एक ईश्वर है, ब्रह्म एक है, उसमें विश्वास कीजिए, इनका यह कहना था। और एकेश्वरवाद कहने का मतलब क्या है? एकेश्वरवाद से एकता, एक तत्व की बात होती है। अगर आप एक ईश्वर में विश्वास करेंगे तो धार्मिक आधार पर भी क्या होंगे, आप एकीकृत होंगे, एकीकरण होगा आपका, जैसा कि इस्लामिक और ईसाइयों में है एक ईश्वर, तो लोग एक ही ईश्वर में जब विश्वास करेंगे तो सभी लोगों में भी आपसी एकता होगी, क्योंकि एक ही मत होगा, धार्मिक मत होगा। और धर्म जो है एक महत्वपूर्ण तत्व है एकता का।
इसका आधार क्या था? इसका आधार क्या था कि ये जो ब्रह्म समाज होगा, इसका आधार था तर्क शक्ति। मैंने पहले ही कहा, जैसे ही शब्द हम आधुनिक बात करते हैं, आधुनिक शब्द मॉडर्न वर्ड यूज करते हैं, मॉडर्न इंडिया, तो मॉडर्न इंडिया हुआ है क्योंकि मॉडर्न इंडिया में लोग लॉजिकल होते हैं, लोग तर्क शक्ति पर बात करते हैं और व्यक्ति का महत्व होता है, व्यक्तिवादी व्यवस्था है। तो तर्क शक्ति, वेद और उपनिषद, इसको इन्होंने आधार बनाया। वेद और उपनिषद को आधार इसलिए बनाया कि यहाँ पर मूर्ति पूजा का उल्लेख नहीं है, एक ईश्वर की बात कही गई है, तो इसको इन्होंने आधार बनाया और ब्रह्म समाज का आधार यही रहा। विरोध किस बात का ये करते थे? तो जो सामाजिक बुराइयां थी, जो धार्मिक बुराइयां थी, उसका ये विरोध कर रहे थे। जैसे बहुपत्नी प्रथा, एक व्यक्ति के द्वारा कई पत्नियां, कई विवाह करके पत्नी रखने की जो परंपरा थी, सामाजिक व्यवस्था, उसका इन्होंने विरोध किया। जातिवाद का ये घोर विरोधी थे। जातिवाद का विरोधी तो आपने देखा, बाद में भीमराव अंबेडकर ने भी, गांधी जी ने भी, सब लोगों ने जो <clears throat> आप आधुनिक भारत का जब आंदोलन पढ़ेंगे, भारत स्वतंत्रता, भारत स्वतंत्र, स्वतंत्रता के लिए जो प्रयास किया गया, उसमें भी कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि जो महानायक हुए स्वतंत्रता आंदोलन के, सभी ने इस जाति व्यवस्था का विरोध किया। तो जाति व्यवस्था, जातिवाद का विरोध। फिर सती प्रथा, सती प्रथा एक कुप्रथा थी, आपको पता ही होगा। सती प्रथा जब मध्यकाल में हमने देखा कि राजपूताना घरानों से जब शासक की हत्या होती थी तो राजपूतों की हत्या होती थी तो उनकी जो पत्नी होती थी वह उनके साथ चिता पर जल जाती थी। तो यह सती प्रथा जो था वह वह बाद में वो बलात् हो गया, जबरदस्ती ऐसा किया जाने लगा। तो इस व्यवस्था का भी इन्होंने घोर विरोध किया था। बाल विवाह, बाल विवाह का विरोध इन्होंने किया था। ये सब आधुनिक सोच है, प्रोग्रेसिव सोच है जो आज भी जारी है। कर्मकांड का इन्होंने विरोध किया था, कर्मकांड का भी इन्होंने विरोध किया था। और समर्थन किसका किया था? तो विधवा पुनर्विवाह का इन्होंने समर्थन किया था कि विधवा को, विधवा अगर कोई हो जाती है तो उसको फिर से विवाह करने की का अधिकार होना चाहिए। तो ये सब इनका जो, इनका जो ब्रह्म समाज है उसका ये, ये सब सोच था, किसका विरोध किसका समर्थन। अब आइए 1822 ईस्वी में, 1822 ईस्वी में फारसी भाषा में इन्होंने मिरातुल अखबार निकाला। फारसी भाषा में मैंने पहले ही कहा फारसी, अरबी, संस्कृत सबके जानकार थे ये। बाद में पाश्चात्य अंग्रेजी को भी जाना। आपको पता होगा कि राजा राम मोहन राय दीवान के पद पे थे अंग्रेजों के शासनकाल में। 1814 तक तो वो सरकारी पद पे ही रहे, तो अंग्रेजी भी उनकी बहुत अच्छी थी, अंग्रेजी भाषा के जानकार थे, बांग्ला के जानकार थे। 1821 ईस्वी में बांग्ला में संवाद कौमुदी का प्रकाशन किया इन्होंने। ये सब जो था ये प्रयास था समाज सुधार का। इन सब के माध्यम से इन्होंने जो रूढ़िवादी व्यवस्था थी, जो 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 सामाजिक कुरीतियां थी, उस पर चोट किया था इसके माध्यम से इन्होंने। फारसी में ही इन्होंने लिखा था तोहफत उल मुवाहिदीन, इसका भी प्रकाशन किया था। फिर 1823 ईस्वी में राजा राममोहन राय, द्वारकानाथ टैगोर और विलियम एडम, ये तीनों जो है मिलकर क्या किए थे, कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की थी। कलकत्ता यूनिटेरियन जो है ये एकेश्वरवाद पर बल देता था। तो अठारह में स्थापना हुई। 1820 ईस्वी में ही राजा राममोहन राय ने परसेप्ट ऑफ़ जीसस का भी प्रकाशन किया। परसेप्ट ऑफ़ जीसस में जो क्राइस्ट है उसके बारे में ज़िक्र किया, बाइबल के बारे में ज़िक्र किया उन्होंने। 1817 ईस्वी में जो है डेविड हेयर, जो जो कि एक घड़ी बनाने वाला मिस्त्री था अंग्रेज़, उसके साथ मिलकर क्या किया था, कलकत्ता में एक हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। डेविड हेयर के साथ मिलकर ये कई बार सवाल पूछा गया है। फिर 1825 ईस्वी में आ जाइए तो 1825 ईस्वी में वेदांत कॉलेज की स्थापना की इन्होंने, वेदांत कॉलेज की स्थापना की। तो ये ब्राह्मण समा, ब्रह्म समाज का ये सब कार्य था। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी हम आगे देखेंगे। अब देखिए, राजा राम मोहन राय के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना है कि उस समय के जो मुगल शासक थे अकबर द्वितीय, उसके अधिकार की मांग के लिए उनके तरफ़ से ये गए थे ब्रिटेन। ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उससे बात करने के लिए कि अकबर द्वितीय को, चूँकि वो मुगल शासक का उत्तराधिकारी था, मुगल साम्राज्य का उत्तराधिकारी था, तो उसको अधिकार दिया जाए, उसके पेंशन को लेकर और सारी चीज़ों को लेकर जो है राजा राम मोहन राय कहाँ गए थे, ब्रिटेन गए थे, लंदन गए थे, और उनके जाने के कारण ही अकबर द्वितीय ने उसे राजा की उपाधि दी थी। तो राजा राम मोहन राय में जो राजा शब्द जुड़ा हुआ है वो अकबर द्वितीय का ही दिया हुआ है। हालाँकि 1833 ईस्वी में ब्रिटेन के ब्रिस्टल में ही उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये ध्यान रखेंगे, सवाल पूछा गया है। एक तो ये पूछा गया कि राजा की उपाधि किसने दी, फिर पूछा गया कि उनकी मृत्यु कहाँ होती है राजा राम मोहन राय की, तो 1833 ईस्वी में ब्रिटेन के ब्रिस्टल में इनकी मृत्यु हो जाती है। और इनकी मृत्यु के बाद जो है देवेंद्र नाथ जो है, देवेंद्र नाथ ब्राह्मण जो ब्रह्म समाज है उसका नेतृत्व करते हैं। लेकिन <clears throat> बाद में आप देखेंगे कि और भी इसमें बहुत सारा जो टकरार है, टकरार की वजह से टूटता है ब्रह्म समाज। तो देखिए सर्वाधिक तो सबसे पहले तो आप देखिए कि देवेंद्र नाथ ने, जैसे राजा राम मोहन राय की मृत्यु होती है तो देवेंद्र नाथ क्या करते हैं, नेतृत्व देते हैं। अठारह ईस्वी में जो है इन्होंने तत्वबोधिनी सभा की भी स्थापना की थी। किसने? देवेंद्र नाथ ने। अठारह ईस्वी में तत्वबोधिनी सभा की भी स्थापना की थी। यह भी समानांतर व्यवस्था थी, ब्रह्म सभा की ही, ब्रह्म समाज की ही एक समानांतर व्यवस्था थी तत्वबोधिनी सभा। केशव चंद्र सेन ने अठारह ईस्वी में क्या किया, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की। केशव चंद्र सेन और देवेंद्र नाथ में टकरार हो जाता है ब्रह्म समाज को लेकर कि कौन इसके इसके प्रमुख रहेंगे। तो वैसी स्थिति में केशव चंद्र सेन जो है उस टकरार की स्थिति में क्या करते हैं, अठारह ईस्वी में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना कर लेते हैं, जो भारतीय ब्रह्म समाज भी कहलाता है बाद में जाकर, भारतीय ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता है। केशव चंद्र सेन एक महत्वपूर्ण व्यक्ति है जिनका आप आगे भी अभी देखेंगे। केशव चंद्र सेन ने टेबरेनिकल ऑफ़ न्यू डिस्पेंसन नाम की एक संस्था, एक सभा की भी स्थापना की थी। फिर 1870 ईस्वी में जो है वो ब्रिटेन की भी यात्रा करते हैं, जो सामाजिक बुराई है, जो कुरीति है, उसको दूर करने के लिए वो ब्रिटेन की यात्रा करते हैं और फिर वहाँ से लौट कर भी फिर प्रयास में लग जाते हैं। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में इनके ही प्रयास से, केशव चंद्र सेन के ही प्रयास से गवर्नमेंट जो है क्या लाती है, तो ब्रह्म विवाह अधिनियम लाती है। ब्रह्म विवाह अधिनियम केशव चंद्र सेन का ही प्रयास होता है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। और इस ब्रह्म विवाह अधिनियम के अंतर्गत यह लाया जाता है कि जो लड़की है उसका चौदह वर्ष से कम उम्र और जो लड़का है उसका अठारह वर्ष से कम उम्र में विवाह संभव नहीं है, नहीं किया जा सकता है। इस अधिनियम में इस बात का जिक्र किया जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में केशव केशव चंद्र सेन खुद ही इस अधिनियम का उल्लंघन कर देते हैं और अपनी जो बेटी है, नाबालिग बेटी, चौदह वर्ष से कम उम्र की बेटी का विवाह जो है कूच बिहार के राजकुमार से कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो है एक विवाद को ये जन्म देते हैं और बाद में ऐसा होता है कि जो ब्रह्म समाज है वो कई भागों में टूट जाता है, क्योंकि केशव चंद्र सेन का जो यह कृत्य है, यह काम है, यह लोगों को अच्छा नहीं लगता है और बाद में जो है ये टूटना शुरू हो जाता है। तो कुल मिला के जो ब्रह्म समाज का मूल है, जो मूल तत्व है, वो राजा राम मोहन राय तक ही है। बाद में विखंडन शुरू हो जाता है और धीरे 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 उसका जो प्रभाव है वह कम होता जाता है। लेकिन राजा राम मोहन राय का जो प्रयास है वह प्रारंभिक प्रयास है और इस प्रयास का ही ये प्रतिफल है कि आगे आप देखेंगे कि जो सामाजिक बदलाव के लिए आंदोलन चलाए जाते हैं बहुत तेज होता है, बहुत मजबूत होता है। तो दोस्तों, आज हमने जो सामाजिक धार्मिक आंदोलन है उन्नीसवीं सदी का, उसमें सबसे महत्वपूर्ण कड़ी जो है राजा राम मोहन राय के बारे में समझा, ब्रह्म सभा समाज के बारे में समझा और अब अगले क्लास में इसको निरंतर रखेंगे और बाकी के जो सुधार के जो प्रयास हैं, जो संस्थाएं स्थापित की गई, चाहे वो हिंदू धर्म में सुधार के लिए हो, चाहे वो इस्लाम धर्म में सुधार के लिए हो, या जातिगत जो भेदभाव है सामाजिक उसमें बदलाव के लिए जो प्रयास किए गए हो, सबको हम लोग समाहित करेंगे, सम्मिलित करेंगे, तब ये चैप्टर जो है सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन उन्नीसवीं सदी का कंप्लीट होगा। तो देखते रहिए हाइप क्लासेस, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।